हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अनुराग शर्मा और मैं आप लोगों को आज maths के कुछ एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट से आपको अवेयर कराने वाला हूँ। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो बेसिकली आपको, अगर मैं सिलेबस के हिसाब से बात करूँ तो ना ही तो इलेवेंथ के सिलेबस में है, ना ही ट्वेल्थ के सिलेबस में। अगर मैं एनसीईआरटी के हिसाब से जाऊँ तो ना ही वो इलेवेंथ एनसीईआरटी में मेंशनड है, ना ही वो ट्वेल्थ एनसीईआरटी में मेंशनड है, पर जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। यूजुअली ये चैप्टर बहुत सारी जगह पे स्किप करा दिया जाता है क्योंकि थोड़ा सा हार्ड भी पड़ता है और क्योंकि बुक्स में तो अवेलेबल है ही नहीं, मतलब एनसीईआरटी में तो है ही नहीं। पर अपन इस चैप्टर को आज बेसिक से स्टडी करेंगे। आज इस चैप्टर का अपना पहला क्लास होगा, है ना, तो इसमें अपन इस चैप्टर के जो फंडामेंटल्स हैं उनको जानने की कोशिश करेंगे। इस चैप्टर का नाम है सॉल्यूशन ऑफ ट्राइंगल्स, जैसा कि आप देख सकते हैं शॉर्ट में इसको एसओटी भी बोलते हैं, सॉल्यूशन ऑफ ट्राइंगल्स। अब अगर मैं सॉल्यूशन की बात करूं या सॉल्यूशन ऑफ ट्राइंगल्स की बात करूं तो सबसे पहले दिमाग में आता है कि ट्राइंगल का क्या सॉल्यूशन होगा। ट्राइंगल कोई इक्वेशन तो है नहीं, ट्राइंगल तो एक डायग्राम है जो अब तक अपन ने पढ़ा है। अब उसका सॉल्यूशन मतलब क्या, तो उस चीज का सबसे बढ़िया आंसर है सॉल्यूशन ऑफ ट्राइंगल का मतलब है कि अगर आप कोई भी ट्राइंगल देखेंगे, जैसे मैंने एक Triangle एबीसी बनाया, कोई भी ट्राइंगल आप सोचेंगे, एक ट्राइंगल में हमें तीन एंगल्स और तीन साइड्स नोन होते हैं। मतलब हमें पता है कि मैक्स टू मैक्स एक ट्राइंगल में, किसी भी एक ट्राइंगल में अगर मैं बात करूं तो मैक्स टू मैक्स तीन एंगल्स हो सकते हैं, इंटरनल एंगल्स। अगर मैं बात करूं ए, बी और सी, तो तीन इसके एंगल्स हो गए और तीन इसकी साइड्स हो गई। तो एंगल्स में कौन-कौन आ गए? एंगल्स में मेरे पास आ गए कैपिटल ए, कैपिटल बी और कैपिटल सी। अगर मैं इसकी साइड्स के बारे में बात करूं तो इसमें मेरे पास साइड्स कौन-कौन है? साइड्स है ए बी, अगली साइड है बी सी और अगली साइड है ए सी। देखिए बिल्कुल आराम से कि अगर मैं सॉल्यूशन ऑफ ट्रायंगल्स की बात कर रहा हूं, मतलब क्या, मैं ट्रायंगल्स के एलिमेंट्स के बारे में बात करना चाह रहा हूं। अब ट्रायंगल के एलिमेंट्स क्या हैं? किसी भी ट्रायंगल में हमारे पास मैक्स टू मैक्स सिक्स एलिमेंट्स हो सकते हैं। वो एलिमेंट्स कौन-कौन से हैं? फंडामेंटल एलिमेंट्स। जैसे देखिए तीनों एंगल्स हो गए ए बी सी, जिन्हें हम कैपिटल लेटर से डिनोट करेंगे। तो कैपिटल ए बी सी का मतलब हो गया एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी। ऐसे मेरे पास तीन साइड्स हैं, एक साइड है ए बी, बी सी और सी ए। ये छह होते हैं मेरे एलिमेंट्स ऑफ अ ट्रायंगल। इस चैप्टर में, इस पर्टिकुलर, इस पूरे चैप्टर में हम इन्हीं एलिमेंट्स में से कुछ एलिमेंट्स आपको गिवन होंगे क्वेश्चन में और कुछ एलिमेंट्स आपको नॉट गिवन होंगे, मतलब अननोन होंगे, जो हमें फाइंड आउट करने हैं। उनको फाइंड करने के अलग-अलग रूल्स हैं, अलग-अलग मेथड्स हैं कुछ, तो वो मेथड्स अपन आज डिस्कस करने वाले हैं। एक बेसिक सी बात जो मैं मान के चल रहा हूं कि आप सभी को पता होगी कि sum of all angles of triangle, मतलब A plus B plus C is equals to pi हो गई होगा, या मैं बोलूं वन एट्टी हो गई होगा, तो ये तो सबको पता ही है, ये हम मान के ही चलते हैं कि सबको पता है।
अब अगली खास बात जो इस चैप्टर में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर में आप देखेंगे कि आपको एबीसी तो समझ में आएगा होगा, कैपिटल एबीसी क्या है, कैपिटल एबीसी हमारा एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी। अब देखिए कैपिटल एबीसी पता होने के साथ साथ में आपको एक स्मॉल एबीसी भी पता होना चाहिए। अब स्मॉल एबीसी क्या है वो देखिए, एंगल ए ए है, यह है एंगल ए, तो एंगल ए के अपोजिट में साइड कौन सी है, ये बीसी साइड है। एंगल ए के ठीक अपोजिट में साइड है बीसी, तो बीसी की लेंथ को मैं रिप्रेजेंट करूंगा स्मॉल ए से। एंगल ए के ठीक अपोजिट वाली साइड कौन होगी, small A. Same angle B के अपोजिट में देखेंगे तो साइड कौन सी है, एसी, तो एंगल बी के ठीक अपोजिट में जो साइड है उसकी लेंथ मैं स्मॉल बी से रिप्रेजेंट करूंगा। And in the same manner अगर मैं एंगल सी की बात करूं तो एंगल सी के ठीक अपोजिट साइड कौन सी है, एंगल टी के ठीक अपोजिट में साइड है ए बी, जिसकी लेंथ को अपन स्मॉल सी से शो करेंगे। तो अभी तक जो मैंने आपको बोला कि छह एलिमेंट्स होते हैं मेरे पास, उन छह एलिमेंट्स का मैंने सिर्फ एक सिंबॉलिकली रिप्रेजेंटेशन आपको बताया है कि capital A, capital B, capital C मेरे एंगल्स को रिप्रेजेंट करेंगे। सेम वे में स्मॉल ए, स्मॉल बी और स्मॉल सी मेरी साइड्स को रिप्रेजेंट करेंगी। और इनमें आपस में एक बहुत गहरा रिलेशन है, वो क्या है कि कैपिटल ए के ठीक सामने वाली साइड होगी स्मॉल ए, कैपिटल बी के मतलब एंगल बी के ठीक सामने वाली साइड होगी स्मॉल बी, और एंगल सी के ठीक सामने वाली साइड होगी स्मॉल सी। आई होप इतना क्लियर होगा। अगर इतनी सी बात समझ में आ चुकी है तो और छोटी-छोटी बातें जो अपन बोल सकते हैं, क्योंकि बहुत बेसिक सी बात, small A, small B, small C क्या है, साइड्स हैं, तो 100% श्योर हूं कि ए, बी और सी सबकी सब पॉजिटिव होंगी, क्योंकि किसी भी Triangle की लेंथ नेगेटिव तो हो ही नहीं सकती। तो A B C all are positive. अगर हम थोड़ा सा पुराने क्लासेस से बात करें और Triangle इनइक्वलिटी की बात करें, जो हम नाइन्थ और टेंथ में पढ़ते हैं, बेसिकली हमने एक थ्योरम पढ़ रखी है, sum of any two sides of a triangle is always greater than the third side. मतलब ए प्लस बी हमेशा क्या होगा, सी से बड़ा होगा। किसी भी दो साइड की लेंथ, या मैं बोलूं Triangle की दो साइड्स का सम उसकी थर्ड साइड से हमेशा कैसा आता है, बड़ा आता है। तो उस अकॉर्डिंग, उस रूल के अकॉर्डिंग मैं क्या-क्या लिख सकता हूं, मैं मेंशन कर सकता हूं कि ए और बी, मतलब लेंथ ए और लेंथ बी का सम 100% सी से बड़ा होगा। सेम वे में हम लिख सकते हैं कि बी प्लस सी, मतलब बी और सी का जो सम होगा वो ए से बड़ा होगा, और एक हमारा क्या बच गया, एक हमारा बच गया ए और सी का सम बी से बड़ा होगा। ये तीन बातें Triangle की इनइक्वलिटीज में बताते हैं।
Triangle inequality से हमें पता है कि sum of any two sides of a triangle is always greater than the third side. हमें अब तक क्या क्या पता चल चुका है? हमें पता चल चुका है कि कैपिटल एबीसी क्या है, हमें पता चल चुका है कि स्मॉल एबीसी क्या है। एक रिलेशन हमें पता ही था कि sum of all angles of a triangle is 180 degree, मतलब capital A plus capital B plus capital C is equals to pi. Small ABC में हमें एक रिलेशन मिल चुका है, वो क्या है कि sum of any two sides of a triangle is always greater than the third side, मतलब A plus B is always greater than C, B plus C is greater than A, C plus A is greater than B. तो ये भी हमें पता चल चुका है। अच्छा, अगर मैं थोड़ा सा और इसके बारे में डिटेल में बात करूं तो एक रिलेशन हमें इनके डिफरेंस का भी पता है। डिफरेंस का क्या रिलेशन होता है? दो साइड्स का डिफरेंस हमेशा तीसरी से छोटा होता है। तो अगर मैं a माइनस बी की बात करूं, स्मॉल a माइनस बी की, दो साइड्स का डिफरेंस हमेशा क्या होगा? थर्ड से छोटा होगा। तो अगर मैं उसको लिखना चाहूं तो कैसे लिख सकता हूं? A minus B is always less than C. देखिए मैंने मॉड लगा दिया है। मॉड लगाने का क्या मतलब हो गया कि मैं मान के चल रहा हूं कि a माइनस बी का जो भी आंसर है मैं वो पॉजिटिव कर दूंगा। अगर a बड़ा होगा तो ऑब्वियसली a माइनस बी पॉजिटिव आ जाएगा। अगर बाई चांस a छोटी भी हो गई साइड तो a माइनस बी नेगेटिव आ जाएगा, पर मैंने मॉड लगाया है तो वो पॉजिटिव हो जाएगा। तो ये भी मैं तीन रिलेशन लिख सकता हूं इसी तरह से, जैसे मैंने एडिशन में लिखी वैसे मैं सब्ट्रैक्शन में लिख सकता हूं। तो यहां तक की बात थी हमारे Triangle के एलिमेंट्स को जानने के बारे में कि एक Triangle में हमारे पास छह एलिमेंट्स हैं, तीन साइड्स, तीन एंगल्स। उन तीन साइड्स को रिप्रेजेंट किया अपन ने स्मॉल ए, स्मॉल बी और स्मॉल सी से, और तीन एंगल्स को रिप्रेजेंट किया कैपिटल ए, कैपिटल बी और कैपिटल सी से। थोड़ा सा Triangle और सर्कल के बीच का रिलेशन पढ़ते हैं। देखिए आपको एक डायग्राम ये जो दिख रहा है, इस डायग्राम में मुझे एक Triangle दिख रहा है ए बी सी, एक Triangle दिख रहा है A B C, capital A, capital B और कैपिटल सी। अब आप अगर देखेंगे इस डायग्राम को, खास बात क्या मैं कह सकता हूं कि ये जो ए है और ये जो बी है और ये जो सी है, ये तीनों ही पॉइंट्स मेरे इस बाहर वाले सर्कल पे, मतलब इस येलो कलर वाले सर्कल पे लाई कर रहे हैं। Small A, sorry capital A, capital B, capital C, जो मेरे कौन थे, Triangle के वर्टिसेस थे, वो Triangle के वर्टिसेस मेरे इस सर्कल पे क्या कर रहे हैं, लाई कर रहे हैं। इस तरह के सर्कल को क्या बोलते हैं? अच्छा, इसको अगर अदर वे में बोलूं तो मैं ऐसा भी बोल सकता हूं, एक सर्कल है जो पास हो रहा है तीन कॉर्नर से या तीन पॉइंट से, और वो तीनों पॉइंट्स कौन है, एक Triangle के वर्टिसेस हैं। इस तरह के सर्कल को क्या बोलते हैं? इस तरह के सर्कल को बोलते हैं सरकम सर्कल।
अगर एक Triangle के वर्टिसेस से, तीनों वर्टिसेस से एक सर्कल पास हो रहा है तो उस तरह के सर्कल को बोलते हैं सरकम सर्कल। सेम वे में आप देखेंगे कि मैंने एक सर्कल और बना रखा है, और इस सर्कल की खास बात, ये जो अंदर वाला सर्कल है जो मैंने ग्रीन कलर से बना रखा है बेटा, ये जो अंदर वाला सर्कल है उसकी खास बात क्या है कि सर ये जो पॉइंट है ये Triangle की साइड पे है, ये वाला भी पॉइंट Triangle की साइड पे है और ये वाला भी पॉइंट Triangle की साइड पे है। अगर मैं इसे एक्स बोल दूं, इसे वाई बोल दूं और इसे जेड बोल दूं, अब आप मुझे बताना क्या मैं कह सकता हूं कि ये जो साइड है एसी, देख गई ए से लेके सी, वो अंदर वाले सर्कल के लिए एज अ टेंजेंट काम कर रही है। साइड एसी अंदर वाले सर्कल के लिए एज अ टेंजेंट काम कर रही है। सेम वे में साइड एबी, साइड एबी ये भी अंदर वाले सर्कल के लिए एज अ टेंजेंट काम कर रही है। सेम वे में साइड बीसी अंदर वाले सर्कल के लिए एज अ टेंजेंट काम कर रही है। मतलब क्या, मतलब क्या, मतलब ये कि जो बाहर सर्कल बन रहा था, जो बाहर सर्कल बन रहा था उसमें जो सर्कल था वो Triangle के कॉर्नर से पास हो रहा था। जो बाहर सर्कल बन रहा था उसमें जो सर्कल था वो Triangle के कॉर्नर्स या Triangle के वर्टाइसेस से पास हो रहा था। पर जो अंदर सर्कल बन रहा है उसमें Triangle की साइड्स एज अ टेंजेंट काम कर रही हैं, एज अ टेंजेंट काम कर रही है कौन? Triangle की साइड्स। अदर वे में बोलूं तो मैं क्या बोल सकता हूं कि एक ऐसा सर्कल, ये जो अंदर वाला सर्कल है, एक ऐसा सर्कल बचा जो, जो ट्रायंगल्स की तीनों साइड्स को सिर्फ टच करते हुए बन गया। देखो बाहर वाला सर्कल Triangle के कॉर्नर्स को टच करते हुए बना, अंदर वाला सर्कल Triangle की सिर्फ तीनों साइड्स को टच करते हुए बना। जहां तीनों साइड टच होंगी मतलब तीनों साइड एज अ टेंजेंट काम करेंगी। तो अंदर वाले सर्कल को, इस तरीके के सर्कल को बोलते हैं इन सर्कल। ये बात क्लियर होगी। बाहर वाला सर्कल सरकम सर्कल, अंदर वाला सर्कल इन सर्कल। सरकम सर्कल की खास बात, सरकम सर्कल Triangle के वर्टाइसेस से पास होगा। इन सर्कल की खास बात, इन सर्कल, इन सर्कल के लिए Triangle की साइड्स एज अ टेंजेंट काम करेंगी। यहां तक आप मेरे ख्याल से समझ गए होंगे। देखिए खास बात, अब अगली बात, अगर मैं मान लेता हूं कोई एक सेंटर है जो बाहर वाले सर्कल का सेंटर है ओ, ये जो सेंटर है ओ, ये बाहर वाले सर्कल का सेंटर है, तो मैं ये भी बोल सकता हूं कि ओ से बी की लेंथ, ओ से सी की लेंथ और ओ से ए की लेंथ तीनों ही मेरे बाहर वाले सर्कल के लिए रेडियस का काम करेंगी। मतलब इस सरकम सर्कल के लिए ओ ए, ओ बी और ओ सी तीनों ही रेडियस का काम करेंगी और उस रेडियस को मैं रिप्रेजेंट करता हूं कैपिटल आर से।
बहुत इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर में, कैपिटल आर। कैपिटल आर क्या है, क्या डिस्कस किया हमने? Capital R is the radius of a circle which is passing through the vertices of a triangle, और in other way we can say capital R is the circumradius of the circle. Circumradius मतलब क्या, एक ऐसे सर्कल की रेडियस जो कि Triangle के कॉर्नर से पास हो रहा है, वो है मेरा क्या, कैपिटल आर। सेम वे में बच्चा, अगर मैं अंदर वाले Triangle की बात करूं, दो मिनट के लिए मैं मान ले रहा हूं कि अंदर वाले Triangle में भी एक पॉइंट होगा कहीं ना कहीं, कहीं पे भी हो सकता है, मैं यहां मान लेता हूं एक पॉइंट होगा आई, एक पॉइंट है आई। अब वो आई क्या है वो समझिए, वो जो आई है ना, वो ये, ये और ये, मैंने क्या बनाया, आई से एक्स को ज्वाइन किया, आई से वाई को और आई से जेड को। आई जो है वो आई मेरा काम करेगा इन सर्कल का सेंटर। और बताइए आई एक्स, आई वाई और आई जेड, ये तीनों ही मेरे इक्वल होंगे कि नहीं? और इक्वल होके किसके बराबर मान लिए मैंने, स्मॉल आर के। बहुत ही खास बात, कैपिटल आर भी आ गया, स्मॉल आर भी आ गया। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कैपिटल आर और स्मॉल आर दोनों ही मेरे Triangle के अंदर लाई कर रहे हैं। कैपिटल आर क्या था मेरा, सरकम रेडियस। स्मॉल आर क्या था मेरा, स्मॉल आर था इन रेडियस। इन रेडियस मतलब इन सेंटर, या मैं बोलूं इन सर्कल, इन सर्कल की radius in radius. Capital R क्या था, सरकम रेडियस। स्मॉल आर क्या है, इन रेडियस। यहां तक की बातें क्लियर है। कैपिटल आर और स्मॉल आर के बारे में कंसेप्ट क्लियर है कि कैपिटल आर क्या है, स्मॉल आर क्या है। कैपिटल आर कब आएगा, कैपिटल आर आएगा सरकम सर्कल के केस में। स्मॉल आर कब आएगा, इन सर्कल के केस में। कैपिटल आर जब भी आएगा सरकम सर्कल बनेगा, सरकम सर्कल बनेगा मतलब Triangle के कॉर्नर से एक सर्कल पास होगा। और स्मॉल आर आएगा मतलब इन सर्कल बनेगा, मतलब Triangle के अंदर सर्कल।